खबर रिवा से है जहां सिविल लाइन थाना छेतर के कोट के सामने संचालित हौकर्स कौनर में चाय सुट्टा बार के सामने आई दिन गैंगवार जैसी इस्थिती उत्पन होती है यहां कई बार गोली चलने की घटना घटित हो चुकी है इसके बाबजूत पुलिस प्रसासन हाथ पर हाथ रख कर बैठा है हलाकि पुलिस प्रसासन मानता है कि ब्यापाजियों के दवाओ के चलते पुलिस लगातार यहां पर जाज परताल नहीं कर पा रही है दरसल मामला सोंबार की सामका है जब सुट्टा बार के सामने एककत्र एक दरजन युबगों के बीच कहा सुनी हुई और देखते ही देखते दोनों पक्षों से लोग तलवार, डंडो और पिश्टल के साथ पहुँच गया इतना ही नहीं, दो हवाई फायर भी किये जहां दिवाल में गोली लगी है, गनीमत रही कि गोली किसी व्यक्ति को नहीं लगी और बड़ी घटना टल गई है गटना की जानकारी के बाद छेतर में सनाका खिच गया, आनन फानन में पुलिस को सूचना दी गई तो मौके पर पहुँची पुलिस ने छेतर में लगे सीसी टीवी कैमरों को खगाला है हलकी पुलिस के द्वारा आधा दरजन यूबकों को चिन्हित किया गया है जिनको पकड़ने के लिए टीमें गठित की गई है आपको बता दे कि सहर भर में नसेडी सुटा बार के सामने एककत्र होते हैं जहां आए दिन इस तरह की वारदातों को अंजाम देते हैं महले वासियों की माने तो अधेरा होते ही यहां से निकलना मुश्किल हो जाता है ज्यादा तर यूबा सुटा बार के सामने पहुशते हैं वहीं हाकर कॉर्णर में अपराधियों और नसेडियों का जमावड़ा लगता है जहां नसे की हालत में आये दिन गोली चालन की घटनाएं भी घटित होती हैं पूरे मामले को लेकर एडिशनल स्पी स्यू कुमार वर्मा ने कहा कि तीन यूबकों की पहचान हो गई है जिनको पकड़ने के लिए टीम में भेजी गई हैं वहीं कुछ सीसी टीवी कैमरे में अन्य यूबक भी कैद हैं जिनकी सिनाखत का प्रयास किया जा रहा है बताया जाता है कि नकाब बात कर बाइक में सवार होकर यूबक पहुचे थी जिनके दोरा गोली चलाई गई है गटना के बाद आरोपी मौके से फरार हो गए हैं पुरिस उनकी तलास कर रही है आईए आपको सुनाते हैं अडिशनल स्पी सिवकुमार वर्मा ने क्या कहा है कुछ पैंचान में हो गई उनके नाम ली किलियर हुए है पुरिस पार्टियां चली गई है और इसमें हवाई फार्टाय को कुछ करने का प्रयाज किया डराने का प्रयाज किया असा समझ में आ जाया है किसी को चोट नहीं लगी अभी तक की जानकारी किया दार पर पुरिस अपनी वैदानी कारवाई कर रहे है इसके पूल भी कटना होस्ते हैं प्रयाज किया तो वैपारियों की तरफ से गया पना आ जाता है कि सब हमारा वैपार खरा हुए ता पुलिस आ जाती है तो लेकर प्रिफरी प्रिस इसके बाद भी लगतार अभी यहां चेकिन रखेगी और मासर पर नजर रखेगी और आब सक करवाई करेगी अभी कुछ पता नहीं चला है जब फर्यादी मिल जा है कि क्या हुआ उसके कारण क्या है और इसके बाद जानकारी लग जाएगी तो पता बता देंगा